नमस्कार, welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. आज के समय टेनिस एक बहुत ही मेजर ग्लोबल स्पोर्ट है। दुनिया में पांचवा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट स्पोर्ट माना जाता है tennis in terms of followers. एक बहुत बड़ी मार्केट है टेनिस की। अब ग्लोबली ये देखा जा रहा है कि जो वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन है और वेरियस जो फेमस टेनिस प्लेयर्स हैं, चाहे सेरेना विलियम्स हो, वेरियस और प्लेयर्स हो, वो सब कह रही हैं कि चाइना को ऑल टुगेदर हम बॉयकॉट कर देंगे और चाइना से सारे रिलेशंस तोड़ देंगे अगर जो मिसिंग चाइना की tennis star है ये सामने नहीं आती। और ये बात by the way women's tennis association की बॉस ने भी कहा है कि सारे जो रिलेशंस है चाइना के साथ ये कट कर देंगे अगर peng shuai की जो मिस्ट्री है ये सॉल्व नहीं होती। अब ये मिस्ट्री क्या है, देखिए बहुत ही कम शब्दों में भी ये जान लो कि ये चाइना की एक बहुत ही बड़ी टेनिस प्लेयर है। इन्होंने चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के एक बहुत ही दिग्गज लीडर पर आरोप लगाया कि उन्होंने इनका रेप किया था और तब से लेकर अब तक ये गायब हैं। और दुनिया भर की जो फीमेल टेनिस प्लेयर्स हैं वो चिंतित हैं इनकी सेफ्टी को लेकर कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने इनके साथ क्या किया था। डिस्कस करते हैं इस पूरे इंसिडेंट को। बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा आई ओपनिंग इंसिडेंट है। चाइना कैसे ऑपरेट करता है इसके बारे में भी आपको काफ़ी यहाँ पर जानकारी मिलेगी। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन भी मैं पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि विमेंस टेनिस एसोसिएशन के हेडक्वार्टर्स आपको किस देश में मिलेंगे? जर्मनी, फ्रांस, यूएसए या फिर कनाडा? कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ओके, सो यहाँ पे आप देख पाओगे ये ट्वीट है बाय सेरेना विलियम्स। सेरेना विलियम्स के बारे में आपको पता होगा, वर्ल्ड फेमस टेनिस प्लेयर है। ये कह रही हैं कि मैं उम्मीद करती हूँ कि peng shuai सेफ है। मैं काफ़ी ज़्यादा चिंतित हूँ कि जब से इन्होंने रेप के एलिगेशन लगाए हैं ये बिल्कुल गायब हो गई हैं। और where is peng shuai, जो ये हैशटैग है ना, ये ऑल ओवर द वर्ल्ड आज के समय ट्रेंड कर रहा है। अब समझाता हूँ आपको जो ये पूरा इंसिडेंट है ये शुरू कब हुआ। ये शुरू हुआ था 2 नवंबर 2021 को, जब peng shuai चाइना के सोशल मीडिया पे गई और इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि चाइना के एक दिग्गज नेता जैंग ने सेक्सुअल असॉल्ट करी थी इन पर 3 साल पहले। नाउ जैंग की अगर मैं बात करूं तो zhang gaoli ये एक बहुत ही बड़े लीडर थे चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी में, आज के समय रिटायर्ड हैं। जब ये पावर में थे तब ये वाइस प्रीमियर थे of the People's Republic of China between 2013 to 2018। जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का पॉलिटी ब्यूरो है, जो उनकी मेन आपके लिए सेंट्रल कमांड है, उसके मेंबर रह चुके हैं। और चाइना ने जब भी कोई मेजर कमेटी बनाई है इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव से या डोमेस्टिक पर्सपेक्टिव से, उसको zhang gaoli ने ही देखा है। फॉर एग्जाम्पल, जब कमेटी बनाई गई थ्री गॉर्जस डैम को लेकर तो उसको जैंग ने देखा। उसके अलावा north south water transfer project, one belt one road project माना जाता है कि इनका ही ब्रेन चाइल्ड है। और जब ये पावर में थे तब वर्ल्ड लीडर्स इनसे ऐसे मिला करते थे क्योंकि चाइना की जो इंटरनल फंक्शनिंग है वहां पर इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। यहाँ पे आप देखोगे जैंग से ज्यादा बराक ओबामा खुश लग रहे हैं कि फाइनली इनको इनसे मिलने का मौका मिल गया। अब यहाँ पर आप पूछेंगे कि जो ये चाइना की टेनिस प्लेयर है peng shuai, क्या ये भी एक बहुत ही बड़ी प्लेयर है? तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल। मिक्स डबल्स में ये वर्ल्ड नंबर 1 रह चुकी हैं और जो भी टेनिस फॉलो करता है they know about her. तो 2 नवंबर 2021 को peng shuai weibo पे गई। weibo आप कह लीजिए चाइना का ट्विटर है, वहाँ पे इन्होंने पोस्ट डाली बहुत लंबी और इन्होंने यहाँ पर ये बताया कि जो यहाँ पर चाइना के लीडर हैं जैंग, इन्होंने सेक्सुअल असॉल्ट करी है इन पर। इन्होंने ये बोला कि 2011 में भी इन पर सेक्सुअल असॉल्ट करी गई थी, तब इन्होंने किसी को बताया नहीं। उसके बाद जैंग इनसे एक पार्टी में मिले या फिर ये इनकी पार्टी में गई थी, ऐसे इन्होंने कुछ क्लियरली बताया नहीं है। ये कहा कि एक पार्टी में दोनों मिले, वहाँ पर जैंग ने ज़बरदस्ती इनको एक कमरे में बुलाया, उनका बॉडीगार्ड भी यहाँ पर साथ था, दरवाजे पे बॉडीगार्ड को खड़ा कर दिया और सेक्सुअल असॉल्ट किया इन पर। और यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि जैंग की उस वक्त एज थी 75, peng shuai की एज कुछ तीस बत्तीस के आसपास थी। और आप अगर उस पूरी पोस्ट के स्क्रीनशॉट देखोगे तो वहां पर peng shuai ने यह भी ऐड किया है कि ये डिस्क्राइब नहीं कर पा रही थी कि हाउ डिसगस्टेड शी फेल्ट. इनको ऐसे लगा कि क्या मैं सही में ह्यूमन हूँ, मेरी कोई डिग्निटी नहीं है क्या, मुझे ऐसे लगा कि मैं जिंदा लाश हूँ। तो उन्होंने इस तरीके से जो इनकी पूरी ऑर्डील है ये एक्सप्लेन करी। अब यहाँ पे आप कहोगे मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि अगर आप स्क्रीनशॉट देखें, वो पोस्ट नहीं दे सकते हम, तो इसका आंसर है नहीं। जैसे ही इन्होंने ये पोस्ट करी चाइना के सोशल मीडिया पर, आप समझ सकते हैं क्या हुआ होगा। चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है ये हरकत में आ गई। विद इन मिनट्स ये जो पूरी पोस्ट थी डिलीट कर दी गई, इनका अकाउंट फ्रीज कर दिया गया हर सोशल मीडिया पर, ऑल टुगेदर कंप्लीट फ्रीज, कोई वहां पर कमेंट नहीं कर सकता। चाइना के जो सर्च इंजन होते हैं, जो चाइना में गूगल है, इनका खुद का गूगल, वहाँ पे peng shuai टाइप आप करोगे कुछ सर्च रिजल्ट नहीं आएगा। ऑल टुगेदर चाइना के इंटरनेट से इनको गायब कर दिया गया। शी वॉज कंप्लीटली सेंसर्ड, ताकि इनके बारे में कोई बात भी ना कर पाए चाइना में कि इन्होंने किस पे आरोप लगाए हैं, उस आदमी को अकाउंटेबल ठहराना चाहिए नहीं ठहराना चाहिए। तो तब से लेकर अब तक, ये दो नवंबर की बात है, तब से लेकर अब तक ये बिल्कुल गायब है। बीच में क्या हुआ कि चाइना का जो सरकारी मीडिया है उसने एक पोस्ट रिलीज करी और पोस्ट को ये लोग कहते हैं कि देखो ये peng shuai का मैसेज है, उस मैसेज में ये लिखा था कि मैं ठीक हूँ, मैं जल्दी पब्लिक के सामने आ जाऊंगी। अब दुनिया भर में लोग काफ़ी चिंतित हो गए कि ये कितनी अजीब बात है कि एक सेलिब्रिटी को, ये आप ये मान लीजिए वहाँ पे एक सेलिब्रिटी का स्टेटस रखती है, इनको रातों रात गायब कर दिया जाता है, सोशल मीडिया फ्रीज कर दिया जाता है और जो इनके अब मैसेज हैं वो भी चाइना की गवर्नमेंट रिलीज कर रही है। और अब पूरी दुनिया के जो टेनिस प्लेयर्स हैं, मेल फीमेल, सब लोग चाइना में प्रेशर डाल रहे हैं कि peng shuai को रिलीज करो, हम उनके मुंह से सुनना चाहते हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है, क्या वो ठीक है। मगर चाइना की सरकार कह रही है कि नहीं, अभी हम ये नहीं कर पाएंगे, उसमें टाइम लगेगा। इस बात से रिलेटेड क्वेश्चन जब चाइना के विदेश मंत्रालय से पूछा गया तो उन्होंने ये जवाब दिया कि देखिए ये डिप्लोमेटिक क्वेश्चन नहीं है, मेरे से डिप्लोमेटिक इंटरनेशनल रिलेशंस के जो क्वेश्चन है वो पूछो, मैं इस बारे में कोई स्टेटमेंट दूंगा नहीं। ना अगर आप मुझसे पूछें कि आज के समय peng shuai कहाँ पे है, तो मैं यही आंसर दूंगा, किसी को पता नहीं है, नो वन नोज कि वो किस हालत में है, कहाँ पे है, जिंदा भी है या नहीं जिंदा उसके बारे में पता नहीं है। हालांकि चाइना से जो कुछ आप कह लीजिए सूत्र हैं, जो सोर्सेज हैं, उन्होंने अनऑफिशियली कहा है कि उनको मारा नहीं गया अभी तक, वो जिंदा है, मगर वो चाइनीज अथॉरिटीज की कस्टडी में है। और चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के लिए जो ये पूरा इंसिडेंट है बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड इसलिए है क्योंकि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को ये लोग रखते हैं बिल्कुल साफ, बिल्कुल क्लियर, कोई यहाँ पर इन पर एलिगेशन नहीं होते टॉप लीडर्स पर, कोई एलिगेशन आते भी हैं तो आदमी गायब हो जाता है, फाइल गायब हो जाती है। ये पहली बार हम देख रहे हैं कि चाइना के सोशल मीडिया पर इस तरीके से एक बड़े दिग्गज चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर को इस तरीके से एक्सपोज किया गया हो। तो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को भी अभी समझ नहीं आ रहा कि कैसे यहाँ पर रिएक्ट करे। डर दुनिया को यहाँ पर यही है कि ये लोग ये डिसाइड ना कर दे कि peng shuai को मार देते हैं और ऑल टुगेदर केस ही क्लोज हो जाएगा, लोग इनके बारे में पूछना बंद कर देंगे। ये जेन्युइन आज के समय डर है पूरी दुनिया में। और इसलिए वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन की जो हेड है इन्होंने ये कहा है कि देखो हम लोगों ने ओपनली कह दिया है कि चाइना जितनी बड़ी मार्केट हो वी डू नॉट केयर, अगर peng shuai बहुत ही जल्द पब्लिक के सामने नहीं आई तो हम सारे रिलेशंस चाइना के साथ कट कर देंगे, क्योंकि ये बात टेनिस के भी ऊपर की है। ये बात तो एक आदमी की पर्सनल सेफ्टी की है, क्योंकि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी लिटरली गुंडों की तरह यहाँ पर बिहेव कर रही है। तो अब देखना यहाँ पर यह होगा कि दुनिया भर में जो टेनिस प्लेयर्स हैं, जो टेनिस एसोसिएशंस हैं, क्या यहाँ पर चाइना के अगेंस्ट ये खड़ी होंगी या फिर दुनिया एक तरीके से चाइना की गुंडागर्दी यहाँ पर भी मान लेगी और कुछ टाइम बाद लोग peng shuai का जो इंसिडेंट है ये भूल जाएंगे। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू पर कि वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन के हेडक्वार्टर्स आपको कहाँ पर मिलेंगे, तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन सी यूएसए में। यूएसए फ्लोरिडा में आपको मिलेंगे headquarters of the women's tennis association. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप जेन्युइन तरीके से यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक। इस लिंक पे क्लिक करके आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक कॉम्बो पैकेज, जिसके अंडर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल, जो ऑप्शनल जो भी आपकी चॉइस का हो, history, geography, political science, you can choose, इस सब की तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल पैकेज। ये सारे कोर्सेज आप अलग-अलग परचेज करेंगे, अपनी कार्ट में डालेंगे ऑन Unacademy डॉट कॉम, तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने होंगे। कॉम्बो में आपकी सेविंग होती है। उसके अलावा एडिशनल डिस्काउंट आपको और मिलेगा अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पे promo code P D ten, the prices will fall even more. So use the code P D ten and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.